Assalamualaikum and welcome to East Learning. आज हम Oxford Progressive English 7 का यूनिट नमर 9 करेंगे Other World जिसमें आज हम टॉपिक पढ़ेंगे History Goya का मैनर के बारे में मैनर एक बरे से महल को कहते हैं और History Goya का उस महल यानि उस घर का नाम था और ये यूचुली महल जो है वो या मैंशन जो है या बड़ा सा हाउस जो है वो मेनिस्टर का होता था पहले और अदर वर्ड का मतलब है या दूसरी दुनिया है ये एक्स्ट्रेक जो आप पढ़ रहे हो ये शैडो मैंसर से लिया गया है जिसे जीपी टेलर ने लिखा है ये एक एक्साइटिंग स्टोरी है हाला कि इसकी शुरुवात योकशायर कोस्ट एक किनारे से होती है 18th century में इं किलावा एक लड़का है अफ्रीकन लड़का है जिसकी कश्टी तूट गए थी और वो पच पचा के किनारे पर आ गया था और वो लोग फाइट कर रहे हैं बुराई के खिलाफ और बुराई के खिलाफ उनके सामने कौन खरा था उबैद्या देमरेल खरा था जो कि वहां का लोकल विकार यानि लोकल मिनिस्टर था राफा वो हिफासत कर रहा था एक ऑबजेक्ट की एक historic object की जिसका नाम कर्विम था कर्विम उपजेक्ट का नाम विकेता है historic object और यह object इसको चाहिए था wicket देमरेल को चाहिए था और वो अपने plan में काम्याब होना चाहता था तके इस दुन्या को अंधेरों में डालते है, उसका ये मक्सदा है, उस object का सिख का स्तमाल करते हुए, इस दुन्या को अंधेरों में डालने की कोशिश कर रहा था, प्लैनिंग कर रहा था, ये वो पॉइंट है स्टोरी का, जब बच्चे जहें, वो हैरी स्रोम यानि बरफ के तु पूछते हैं, मदद के लिए जाते हैं, उसको मदद का पूछते हैं वहाँ पर, एक्सलेनेशन में यहां पर दिखें, रहावा है, जो पुराने वक्तों में, Lord of the Manor, जो है वो, Land of the Manor होता था, रिजिस्ट्रिक का, यानि जो जमीन का मालिक होता था इलाके में, उसको Land of the Manor कहते थे, और उसके घर को Manor House का जाता था, ठीक है, यह बड़ा सा मेंचन है, वो बड़ा सा महल होता था, यूज्वली, तरफ और उसने कपड़े कैसे पहने वेते, पैर बिज है अशने पजा में पहने वेते और रेड हंटिंग कोट पहना था, शिकारी कोट पहना था इसके इलावा ब्लै कलर के बड़े-बड़े पूट्स पहने वेते, अब गुगू के केट जहें वो उसे कहती है, मुखातिब होके कहती है, केट उसके सामने उसे अड्रेस कहते हुए कहती है, कि मेरे दोस जहें गेट पर है, यानि कौन? थॉमस और रफका, हम जो है वो मुसीबत में हैं, परिशानी है, हमें आप अपने स्टेबल में, यानि होर्स वगारा को जह कहती है, अब वो बंदा उसे कहता है, केट को कहता है, कि तुम आ सकती हो अंदर, और वो पिर उसकी दोस्तों को भी इशारे से बुलाता है, शाउट करके बुलाता है, इशारा करते पर शाउट करता है, कि तुम लोग भी अंदर आ जाओ, और अपने दोस यानि के साथ पूर सुकुन होता है तभी की कोषिछ करता है। लेकिन मोटे-मोटे डार्क प्लेंकट जैसे बातल आकर आसमान पर वाइब करते हैं। रिलिकंटली कहते हैं। हैशिटेच होते हुए ने तर गया रफ र Layer की तरफ और वो दोनों walk करते हुए घर के दर्वासे की तरफ से अंतर धाकल होते हैं, फिर इन तीनों को वो बंदा वो welcome करता है अपनी great smile के साथ, अपनी बड़ी smile के साथ उन्होंने घर ले आता है, और वो आदमी अपने हाथ उन बच्चों से handshake करता है, इन तीनों बच्चों से हाथ मिलाता होने कहता है कि तुम्हें welcome है, इस ट्रीगोई का मैनर में, उस घर का नाम है, यहां हमारी family जो है, वो 300 years से रह रही है, और मेरे अबव अजदाद भी इस land में, east की तरफ से यह आयते हैं, जब हम यह आयते हैं, तो हम east की तरफ से आयते हैं, और यह ऐसी जमीन हैं जह हीं तर फोलक्त हो सब खूब्स निंगारी फोलक्त है, वो बता था उपेरेंस के रहे स्कुम्हे जान के जगाते हैं यहां सले में जाए, हैजल सामहित आगी। इसलिए हमें इस बात का एसास है और हम जो विजिटर्स यहां पर कोई आता है हमारे घर पर तो हम भी उसे इतना ही अच्छे से वेलकम करते हैं कि उशर्ट कहता है उशर्ट का मतलब है वो उने गाइट करते हुए एक बड़े से ओर्णेट यानि डेकॉरेटर फॉलवे की तरफ लेगे जाता है और फिर वो कहता है चलते-चलते कि मुझे माफ कर देना मैंने अपने बारे में तो तुम लोगों को बताया है नहीं मेरा ना परिगराफ 3 में बात हुए एक आपने दोस्तों को इंट्रेडूस कराती है कि करने और वो कह परी होती है बात करते वह तो बाहर तूफान था तो बर्भडु तूफान था तो नके कपरों पर बीड़ लगी ती और वो कमरा गरम हो रहा था जहां वो दाखिल हुए तो वह और तुम किचन से चैने पानी पानी हो जाएगा। तो मुझे एक खाल में तुम यहां दूर साय होके, और तुम मुझे अपने बारे में ज़रूर बताना, जब तुम साफ कर लो खुद को, और जो खाना वना खालो, बैटो जब फाय की दरब, तुम मुझे बताना, तुम कहां से आयो हो, और तुम यहां क्या कर रहा हो, फिनिस्टर लेट देम तु दे किचन फिनिस्टर, जो बन्दा है, यानि जो आदमी जिसने तरवादा को लाता, उसका नाम फिनिस्टर है, वो सब को किचन की तरफ रिजाता है, घर की किचन की तरफ, जहां एक बड़ा सा कमरा होता है, वो किचन जो है, बड़ा सा कमरे की तरह होता है, जिसमें बड़ी-बड़े पत्थरीली दिवारे बनीनी है, और एक बड़ा सा फायर प्रे से, ऐसा लगता है, फायर विलेंग जिससे एक लंबा सा कोई आदमी हो, इन धा हड हड यहां पे जो है वह हो फायरोफ की फ्लोर को कहते हैं बहुत तेजी से वह तेज आंग जल रही थी वहाँ पर फ्लिक्रिंग अगेंस वॉल जो कि किसकी तरफ बढ़ रही थी दिवार की साथ चिपक रही थी और उसमें से बहुत जादा शोले निकल रहे थे उसमें स्मोक निकल रही थी थोहा था और उसकी जो चंगारिया उपर की तरफ चेमने की तरफ जा रही थी और वो उने कहता है कि तो च्पर्वाइभ से मनें अधिने के लिफंधा राखिए। वह मतलुत होता लिफंब बंदी कि लिफंधा फोटर्स नेते कहले जाते है कि लिफंधे टोड़ीists अ待って, लिफंधे लिफंधी दोगा रेम थेanie वेज़र मोस्तरी बंदी경ड ऑंख शिर्टी utility just रोले इसके आख की तरह आते हैं और पर अपनी skin को खेशता है अपने cheek bones को खेश रहा होता है कि skin tight हो गई होती है और उसे बहुत टेजी से भूख लग रही होती है उसका मूँग ऊरशू रहा होता है उसे coffee की smell आ रही होती है और यहां पर intoxicating का मतलब है excitement, उसे excitement हो रही होती है कि कोफी जो है वो cauldron यानि जिसमें वो पकरी है उसको cauldron कहते हैं, तो उसके खुश्बू आ रही थी जिसके बहुत वो excited हो रहा था, और उसके यह था कि कब इनको सामने ये coffee दखी जाएगी, चैट पर चैट जो मीनिंग है ना burnt या blackened जो pot हो चुका था वो और उसमें black coffee थी और उसकी lid यानि उसके धकन में से bubbles की आवाज आ रही थी, I like more coffee to boil, minister कहता है कि मुझे boil coffee पसंद है और इसका smoky flavor मुझे जादा, तो कि smoky flavor देती है, अगर उसको बालेंगे तो कैसा flavor देगी? Smoky flavor देगी, paragraph number 4 में बात ही हो रही है, बस्टल कहते है, वो जल्दे जल्दी kitchen के आसपास गुम रहा था और उसने लकडी किसम की उसे ओक कहते है, लकडी से बनीवी table पर ब्रेड भी रख रहा था, और for the lord of the manor, हाला कि वो minister था, ठीकिया है, घर का, लेकिन ऐसा लग रहा था, जैसे वो चीजे पहले भी कर चुका है, या इतनी speed थी उसे पता था, जैसे कौन सी चीज किधर पड़ी भी है, हाला कि kitchen जो अब बिल्कुल clean था, cupboards भी बिल्कुल साख थी, और कोई ऐसी servants, वहाँ पर इनको कोई नजर नहीं आएगा, कोई servant होगा, कोई knocker होगा, ऐसे लग रहा था, वो खुद काम करता हो, पिर इन तीनों बच्चों ने बहुत कम थोड़ी बहुत attention दे रहे थे, इतना into the fire, into the fire, cave जो है, वो खुद की दुनिया में चली गए, जैसे ही वो किसको देख रही थी, आख को देख रही थी, वो सोचों में चली गए, उस चिंगारियां जो निकल रही थी, उसके दिमाग से, वो तो निकल गए, लेकिन वो ऐसी जगहां में पहुंच गई, एक दूसर दूसरी दुनिया में पहुंच जाती है, वो घुठावर को टावर नजर आता है, जो ओपर की तरफ उठावता होता है, और पिर वो सब कुछ अचानक से गहब हो जाता है, उसके दिमाग से, फिर उसको क्या नजर आता है? एक शिव नजर आती है, जो गोल गुमरी होती है कि वज़ा से और वो अपने हाथों को जो है वो फ्लेंज की तरफ आगे बढ़ाती है ताकि वो गरम हो जाए ठीक है एंड वस अवेर ऑफ और पावरिंग फिलिंग और उससे बहुत यह समझ आ जाती कि इसके बहुत तेजी से नीज आ रही है वो अपने पाउं लंबे करती है अपने हाथ मसल्स को नहीं बंदा हिलाता है थोड़ा देखता है कि क्या हो रहा है मेरे मसल्स को ऐसे वो रिलैक्स करती है वह आपको अच्छे से समझ आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो गारी लाइक करिए श्योट करें और सुब्सक्राइब करना मत बोली लाइक आलाफ दिए